डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्या है अभ्यास Dosti 16? बीते दिनों मालदीव में भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास Dosti 16 का आयोजन किया गया। बता दें कि यह अभ्यास Dosti का 16वां संस्करण था। इसका उद्देश्य भारत, मालदीव और श्रीलंका के तटरक्षक कर्मियों के बीच सहयोग और आपसी मित्रता को बढ़ाना है। इस अभ्यास में बांग्लादेश ने पर्यवेक्षक के रूप में भाग लिया। चलिए अब जानते हैं अभ्यास Dosti के बारे में। इसे साल 1991 में भारत और मालदीव के तटरक्षकों के बीच शुरू किया गया था। श्रीलंका पहली बार वर्ष 2012 में इस अभ्यास में शामिल हुआ था। इसे प्रत्येक दो वर्ष में आयोजित किया जाता है। पिछले वर्षों में आयोजित अभ्यासों ने समुद्री दुर्घटनाओं की स्थिति में सहायता प्रदान करने, समुद्री प्रदूषण को समाप्त करने और तेल रिसाव जैसी स्थितियों के दौरान तटरक्षक की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित किया है। इसका उद्देश्य भारत, मालदीव और श्रीलंका के संबंधों को मजबूत करना, आपसी सहयोग व क्षमता बढ़ाना तथा तीनों देशों के तटरक्षकों के बीच सहयोग स्थापित करना है। गौरतलब है कि इस अभ्यास का आखिरी बार आयोजन 2021 में किया गया था। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। अभ्यास Dosti के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे साल 1991 में शुरू किया गया था। दो, मालदीव पहली बार वर्ष 2012 में इस अभ्यास में शामिल हुआ था। तीन, इस साल इस अभ्यास का 16वां संस्करण आयोजित किया गया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।